नमस्ते, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। और आज मैं एक maharastriyan recipe लाई हूँ आपके लिए। इसे कहते हैं मसाला भात और इसमें सब्जियाँ डाल के बनाया जाता है, लेकिन मैंने इसमें आज सिर्फ आलू डाल के बनाया है। तो आप कम सब्जियों के साथ या विदाउट सब्जी के भी इसे बहुत अच्छा बना सकते हैं। तो मेरी recipe पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिए, जो न्यू है वो सब्सक्राइब कीजिए। और ये मसाला भात महाराष्ट्र में मंदिरों में भी मिलता है प्रसाद के रूप में और बहुत ही टेस्टी होता है। तो चलिए देख लेते हैं इसकी recipe.
और हाँ, इसे आलू भात भी कहेंगे क्योंकि मैंने इसे आलू के साथ बनाया है।
तो चलिए जल्दी से अब बना लेते हैं आलू भात, मसाला भात। तो उसके लिए सबसे पहले मैंने लिया है करी लीव्स आठ से दस, ये ज़रूर डालिए, और लहसुन आठ से दस, थोड़ा सा अदरक, एक हरी मिर्च, और जो धनिया पत्ती हम यूज़ करते हैं ना, बस ये उसी की डंडियाँ हैं, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और एक प्याज लिया है और इसी में हम डालेंगे एक टमाटो और मूंगफली के दाने। तो ये मूंगफली के दाने स्किप नहीं करना, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। और ये एक टमाटो और ये प्याज मैंने एक और काटा है, तो इसको हम स्टार्टिंग में तड़के में डालेंगे और कुछ तेज पत्ते और दालचीनी के टुकड़े भी डालेंगे। और आलू भी काट लिया है, दो आलू काटे हैं मैंने। और इधर हमने चावल धो के रख दिया था और ये वही चावल है जो हम लोग डेली खाते हैं, अलग से कोई बासमती नहीं है। और इन सारे मसालों को हमें मिक्सर ग्राइंडर जार में ग्राइंड कर लेना है और मूंगफली के दानों को भी उसी में डाल देना है। अब इधर मैंने डेढ़ बड़े चम्मच जितना ऑयल गरम करने रख दिया है। तो आप जो ऑयल खाते हो वो यूज़ कर लीजिए, लेकिन इसमें मस्टर्ड ऑयल अच्छा नहीं लगेगा। तो इसमें मैंने डाल दिया एक चम्मच जीरा, उसके बाद दालचीनी, अब डाल दूंगी मैं तेज़पत्ता, तेज़पत्ता भी डाल दिया। इन्हें थोड़ा सा कुक कर लेते हैं हम। इसके बाद मैं डालूंगी प्याज और एक हरी मिर्च भी काट ली थी मैंने यहाँ प्याज के साथ में, वो दिखाई नहीं थी आपको, तो ये भी डाल दिया है। और थोड़ा ट्रांसपेरेंट होने देंगे प्याज को। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे ये मसाले जो हमने पीस कर रखे हुए हैं ग्राइंडर जार में, जो आपको दिखाया था अभी, तो ये डाल दिया है। इसमें जो मूंगफली के दाने हैं, कड़ी पत्ते हैं, वो स्किप मत कीजिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है उससे। और इसमें सब्जियां भी नहीं है ज़्यादा, तो मूंगफली के दाने ज़रूर डालिएगा, इससे थोड़ा हेल्दी और टेस्टी हो जाएगा ये। अब डाल दिया है मैंने करी लीव्स, मसालों के साथ भी पीसा था और ऊपर से भी डाला है। अब हम मसाले को अच्छे से भून लेंगे जब तक ये तेल ना छोड़ दे। उसके बाद देखिए आधा चम्मच से कम मैंने लाल मिर्च ली और आधा चम्मच हल्दी पाउडर, और यहाँ पे एक चम्मच लिया है मैंने गरम मसाला और आधा चम्मच धनिया पाउडर। और ये गरम मसाला मेरा होममेड है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप देखिएगा। अब ये सारे मसाले ऐड कर दिए हैं मैंने और इनको मिक्स करके हम अच्छे से कुक कर लेंगे, भून लेंगे।
तो अब यहाँ पे हमारे मसाले लगभग भून गए हैं। देखिए, ऑयल भी छोड़ने लगा है मसाला। अब यहाँ ऐड कर देती हूँ मैं आलू जो अच्छे से धो कर रखे हैं मैंने काट कर। तो आलू के साथ भी हम इन्हें दो मिनट चलाएँगे। और देखिए, एक टमाटो मैंने आपको दिखाया नहीं था, ये और एक लिया है दूसरा, इसे पीसेस में काट लिया, ये भी ऐड कर दूँगी मैं। और अब हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक मैंने एक चम्मच डाला है और नमक के साथ हम आलूओं को और सारे मसाले को मिक्स करके दो मिनट से तीन मिनट तक कुक कर लेंगे ताकि हमारे आलू जो है मसाले एब्जॉर्ब कर ले। अब देखिए, अब दो से तीन मिनट हो गया है और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। मेरे गरम मसाले की recipe आप ज़रूर देखिएगा, बहुत अच्छा मसाला है। अब मैं मिक्सर जार को धोकर इसमें थोड़ा पानी ऐड कर देती हूँ और फिर से दो मिनट कुक होने देती हूँ। तो दो मिनट कुक करने के बाद आगे की प्रोसेस करेंगे हम। हम अब इसमें ऐड करेंगे चावल जो मैंने धो के रखा हुआ था। तो यहाँ मैंने डेढ़ ग्लास चावल लिया हुआ है और इसमें मैं सवा दो ग्लास पानी ऐड करूँगी। तो पानी डिपेंड करेगा आपके चावल के ऊपर, कम या ज़्यादा लग सकता है। किसी किसी चावल में ज़्यादा लगता है जो बहुत पुराना होता है और जो नया चावल होता है थोड़ा उसमें पानी कम लगता है। तो देखिए चावल डालने के बाद मैं अच्छे से मिक्स कर देती हूँ चावल को। और इस मसाला भात को, आलू भात को विदर्भ में या फिर महाराष्ट्र में कढ़ी के साथ सर्व किया जाता है। तो maharastriyan kadi होती है पतली वाली और वो भी बहुत टेस्टी होती है, इसके साथ बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। तो आप कढ़ी की recipe देखिएगा मेरी, मैं लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में। अब चावल को मैंने मिक्स कर दिया है यहाँ। अब हम डालेंगे इसमें पानी। तो मैं यहाँ पे उसी ग्लास से सवा दो ग्लास पानी ऐड कर देती हूँ। ये देखिए, इसी ग्लास से मैंने सेम चावल लिया हुआ था। ये दो ग्लास हो गया, अब थोड़ा सा और, तो ये हो गया सवा दो ग्लास। अब पानी ऐड करने के बाद कुकर की लिड कर देंगे हम बंद और एक सीटी हमें तेज़ पे देनी है, यानी कि हाई फ्लेम पे, और दूसरी सीटी मीडियम फ्लेम पे देनी है और फिर गैस कर देना है बंद। ज़्यादा सीटियाँ देंगे तो आपका चावल थोड़ा गीला सा बनेगा, चिपचिपा बनेगा। तो देखिए दो सीटी होने के बाद कुकर खोल के देखती हूँ मैं, तो हमारा मसाला भात रेडी है। हम इसे मिक्स कर देंगे अच्छे से। तो आपको एक चम्मच लेके हल्के हाथों से इसे मिक्स कर देना है इस तरीके से। तो देखिए कितना अच्छा खुला खुला बना है। तो यहाँ पे मसाला कहीं अलग है, राइस कहीं अलग है, इसलिए मिक्स कर देंगे और बहुत ही टेस्टी लगेगा ये। और आप इसे रायते के साथ या फिर दही के साथ भी सर्व कर सकते हैं। और हमारा तो आज का डिनर यही है, हम लोगों को बहुत पसंद है ये। अब मैं इसमें डाल देती हूँ हरा धनिया।
और इसके बाद फिर से मिक्स कर दूँगी। तो हरा धनिया डालने के बाद मैं मिक्स कर दूँगी और थोड़ा हल्के हाथ से ही मिक्स कीजिएगा। और अब हम इसे सर्व कर देंगे। आपको मेरी masalabhataalubhat की recipe अच्छी लगी हो।
कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।